नमस्कार फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर वंदना मिश्रा आप सभी का चंद्रा क्लासेस की तरफ से स्वागत करती हूँ। कल हम लोगों ने दर्शन की बात की थी कि दर्शन क्या है, शिक्षा क्या है, उसका क्या महत्व है। आज जो है हम जो हमारा पहला दर्शन है और जिसको जो सबसे प्राचीन दर्शन है उसके बारे में बात करते हैं, सांख्य दर्शन। सांख्य दर्शन और योग दर्शन, ये दोनों दर्शन एक दूसरे के पूरक कहे जाते हैं और दोनों को एक साथ पढ़ाया जा सकता है। तो हम लोग आज अभी सांख्य दर्शन के विषय में बात करते हैं और अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। और सांख्य दर्शन से हमेशा कोई ऐसा आप कोई ऐसा एग्ज़ाम यूजीसी का नहीं कह सकते हैं जिसमें कि एक या दो क्वेश्चन ना आए हों। हर साल उसमें कोई ना कोई एक क्वेश्चन जरूर आता है। चाहे सांख्य दर्शन में जो शब्दावलियां हैं उनसे आपका एक प्रश्न आना सबसे आना अनिवार्य है, चाहे वो आपके मैचिंग में हो, चाहे वो आपके किसी भी उसमें हो, लेकिन आपका आता जरूर है। तो हम लोग शुरू करते हैं आज सांख्य दर्शन। सांख्य दर्शन जो है वो जैसा कि कहा गया है कि ये सबसे प्राचीन दर्शन कहा माना गया है। कौन सा दर्शन है? सबसे प्राचीन दर्शन की जब हम बात करेंगे तो वो है हमारा सांख्य दर्शन, ठीक है। और इसके जो प्रणेता थे ये कपिल मुनि माने गए हैं। कपिल मुनि जो कि आपके विष्णु जी के भी अवतार माने गए हैं और आपके अग्नि के भी अग्नि के भी अवतार माने गए हैं। इन्होंने सांख्य दर्शन जो है इसको प्रतिपादित किया था। और <clears throat> इन ये जो है पूर्णतः वैज्ञानिक माना गया है। इन्होंने जो अपना दर्शन दिया है वो पूर्णतः आप कह सकते हैं, इसमें जो तत्वों की बात की गई है वो पूर्णतः वैज्ञानिक आधारों पर की गई है। और आपने आपने कल भी पढ़ा था कि ये आस्तिक दर्शन है। कौन सा दर्शन है? ये सबसे ज़्यादा यही सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे पहला कि सबसे प्राचीन दर्शन कौन सा है, दूसरा ये आपका एक हो गया प्राचीन कौन सी है, सांख्य दर्शन। दूसरा कि विशुद्ध वैज्ञानिक एवं आस्तिक दर्शन कौन है, आपके मैचिंग में दे दिया जाएगा, आपसे ये प्रश्न पूछा जाएगा। इसके कितने तत्व हैं, हम तत्वों की बात आगे करेंगे। इसमें कितने तत्व हैं, पच्चीस तत्व हैं।
और ये आस्तिक दर्शन तो है, परंतु ये ईश्वर को नहीं मानता। इन्होंने कहा है कि हाँ ठीक है, हम हम वेदों पे तो विश्वास कर रहे हैं, परंतु हम ये नहीं कहते हैं कि हमारे इस ब्रह्मांड को चलाने के लिए किसी ईश्वर की आवश्यकता है, बल्कि जो हमारे, इसीलिए इसको वैज्ञानिक, क्योंकि ये जो है ये इन्होंने जो अपना दर्शन दिया है और उसको क्या कहा गया है, ये जितने भी तत्व है उसकी वैज्ञानिक रूप से व्याख्या की गई है। यही कारण है कि इसको विशुद्ध वैज्ञानिक आस्तिक दर्शन भी कहा जाता है। अब बात करते हैं कि इसका नाम सांख्य क्यों पड़ा। सांख्य, जैसा कि पता ही आप सभी को, सांख्य से तात्पर्य क्या होता है? संख्या। संख्या संख्या मतलब कहने का तात्पर्य है कि जो संख्या का इसमें जो तत्व दिए गए हैं, इन तत्वों की बहुलता थी, इसी की वजह से इसका नाम सांख्य पड़ा है। और इसमें पच्चीस तत्व माने गए हैं। हम पच्चीस तत्वों की बाद में बात करते हैं। जो हमारे पच्चीस तत्व हैं उनकी हम लोग बात करते हैं। इन्होंने सबसे पहले जो माना है प्रकृति और पुरुष को माना है। पुरुष पुरुष जो है वो कह सकते हैं कि एक आत्मा के रूप में माना गया है, और जो प्रकृति है वो एक शरीर के रूप में मानी गई है। कहने का तात्पर्य जैसे आपका, इन्होंने क्या कहा, जैसे जब प्रकृति जब अलग होती है, पुरुष से अलग होती है, तो उसका कोई अस्तित्व नहीं होता है। कहने का तात्पर्य जैसे आपका कोई एक इलेक्ट्रॉनिक का सामान है, वो सामान तो है, सब चीज़ें उसके पास है, लेकिन जब तक उसमें करंट नहीं डालेगी, जब तक उसमें इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी की हम सप्लाई नहीं करेंगे, तब तक वो क्या होगा, वो किसी काम का नहीं रहेगा। हमारे पास मोबाइल फ़ोन तो है, उसमें सारे फीचर्स हैं, लेकिन जब तक उसमें हम सिम नहीं डालेंगे, जब तक हम उसको चार्ज नहीं करेंगे, तब तक वो किसी काम का नहीं कहा गया। तो सेम वैसे ही जो है हमारा प्रकृति और पुरुष है। प्रकृति में सारे गुण हैं, परंतु बिना वो पुरुष के उसका कोई अस्तित्व नहीं है। तो अब हम बात करते हैं जो उन्होंने पच्चीस तत्वों की बात की थी। पच्चीस तत्व, सबसे पहला तत्व आपका क्या है? पुरुष। पुरुष के बाद आपका प्रकृति।
प्रकृति के बाद आपका क्या बना है? प्रकृति के बाद आपका महत बना है। महत के बाद आपका अहंकार बना है और अहंकार के बाद आपका अहंकार के बाद आपका है मन। आपका मन। मन के बाद है आपकी ज्ञानेंद्रियां। ज्ञानेंद्रियां के बाद आपका क्या आता है? कर्मेंद्रियां। कर्मेंद्रियों के बाद आपका आता है तन्मात्रा। तन्मात्रा के बाद आपका आता है पंच महाभूत। इतना क्लियर है? सबसे पहला हमारा पुरुष है, फिर उसके बाद प्रकृति है, प्रकृति के बाद महत है, महत के बाद जो है हमारा अहंकार है, अहंकार के बाद मन है, मन के बाद हमारी ज्ञानेंद्रियां, कर्मेंद्रियां, तन्मात्रा और पंच महाभूत है। इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। ज्ञानेंद्रियां हमारी कौन कौन सी हैं? हाँ, ज्ञानेंद्रियां आंख, नाक, कान, त्वचा, जीभ, ये सारी हमारी क्या हैं? ज्ञानेंद्रियां हैं।
और अब आपकी कौन सी कर्मेंद्रियां, कर्मेंद्रियां आपकी कौन सी हैं? कर्मेंद्रियां हमारी हैं हाथ, पैर, मुख और मलन, निष्कांद्रिय, जनेन्द्रिय। और हमारी पंच तन्मात्राएं कौन कौन सी हैं इसकी बात कर लेते हैं। पंच तन्मात्राएं जो हैं वो हमारी पंच तन्मात्राएं हैं हमारे शब्द, आ, शब्द, स्पर्श, शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध। ठीक है, अब पंच महाभूत की बात कर लेते हैं। पंच महाभूत कौन कौन से हैं आपके? आकाश, आकाश के बाद वायु, वायु के बाद है तेजस, तेजस के बाद है आपका जल, और जल के बाद है पृथ्वी।
सबसे पहला जी कपिल मुनि जी मानते हैं सबसे पहले पुरुष है। पुरुष के जो है, पुरुष जो होता है वो जब प्रकृति के साथ मिलता है तब ब्रह्मांड की उत्पत्ति होती है। कहने का तात्पर्य, जब प्रकृति जो होती है वो सुप्तावस्था में होती है, मतलब उनके बीच में कोई तालमेल नहीं होता है, तो क्या होता है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति नहीं होती है। लेकिन जब पुरुष उसके साथ मिल जाता है तब क्या होता है, तब ब्रह्मांड की उत्पत्ति हो जाती है। तो ब्रह्मांड की उत्पत्ति जब प्रकृति के साथ मिलता है तब किसका विकास होता है, तब महत। महत से तात्पर्य क्या है यहाँ पे, बुद्धि से है। तब महत का तात्पर्य बुद्धि से या माइंड जिसको हम बोलते हैं उससे लिया जाता है। तो महत से हम प्रकृति से क्या बना, महत बना। महत के बाद क्या बना हमारा, अंधकार। अंधकार जो है वो जन्म के एक वर्ष के पश्चात जो है वो उसका विकास शुरू होता है। और अहंकार से मतलब क्या होता है, जब हमारे अंदर ईगो की भावना आती है। ईगो से तात्पर्य क्या है, ये मैं, मेरा, और ये सारी चीजें जब आ जाती हैं तब हमारे, और वो अपने आप को भोक्ता समझने लगता है हर चीजों में। जब उसके अंदर अहंकार की भावना आ जाती है तो इसका विकास होता है। कहने का तात्पर्य बुद्ध, ये महत क्या करता है, ये इसका बुद्धि से तात्पर्य बुद्धि है, और इसका तात्पर्य जो है हमारे लिए क्या कार्य होना चाहिए, का क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ये कार्य करता है। जबकि जो हमारा अहंकार होता है वो क्या करता है, वो हमारे अंदर ईगो की भावना लाता है। मैं ईगो की भावना जब व्यक्ति में क्या हो जाती है, जब वो अपने आप को सर्वोपरि समझने, जब वो किसी भी चीज़ का कारण स्वयं को मानने लगता है, स्वयं उसको भोक्ता समझने लगता है, स्व की भावना आ जाती है, तो वो क्या हो जाती है, हमारे अहंकार हो जाता है। अब इसकी बात, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके इसी में से आते हैं, ये जो पोर्शन है इसमें से बहुत क्वेश्चन, तो इसलिए इसको समझना और जानना बहुत आवश्यक है, क्योंकि आपसे एक चीज़ पूछ लेगा कि ये क्या, इसमें से क्या चीज़ें किस चीज़ से संबंधित हैं। तो आपका महत, मन जो है, मन से क्या तात्पर्य होता है, मन से जो तात्पर्य है, मन जो है आपका जन्म के समय नहीं होता है, ये गर्भावस्था में इसका विकास नहीं होता है, बल्कि गर्भावस्था के बाद इसका विकास होता है। और ये इसी को ये सर्वोच्च माना है, ये जो अतीन्द्रिय है इसको वो सर्वोच्च मानता है।
ये मन जो है आपका, ये जो अतीन्द्रिय में सर्वोच्च स्थान हमारे मन का होता है। फिर है हमारी ज्ञानेंद्रियां। ज्ञानेंद्रियां आपको सभी को पता कि कौन कौन सी हैं। तो जैसे आ, हम सुनते हैं, देखते हैं, ये आ, सारी चीज़ें क्या है, स्पर्श जो हम करते हैं, त्वचा है हमारी, या जो हम स्मेल करते हैं, ये सब हमारी क्या है, या जो हमें किसी चीज़ का स्वाद का पता चलता है, जिह्वा जिसे बोलते हैं, तो वो सारी चीज़ें क्या है हमारी ज्ञानेंद्रियों में आती है। कर्मेंद्रियां, कर्मेंद्रियां हमारी कौन कौन सी हैं? आपकी मुख है, हाथ है, पैर है, मल निष्कांद्रिय है, जननेंद्रिय है। फिर है आपकी तन्मात्राएं। तन्मात्राएं आपके कौन सी हैं? शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध, ये इसकी विशेषता है। पंच महाभूत आपके कौन से हैं? आकाश, वायु, तेजस, जल और पृथ्वी। ठीक है, तो आप देखेंगे पंच महाभूत पांच ये हो गए, पांच तन्मात्राएं हो गई, पांच ज्ञानेंद्रियां हो गई, सॉरी पांच कर्मेंद्रियां हो गई, पांच ज्ञानेंद्रियां हो गई, एक मन हो गया, एक आपका अहंकार हो गया, एक महत हो गया, एक पुरुष हो गया, एक प्रकृति हो गई और एक पुरुष हो गया। तो हम लोग गिनते हैं पच्चीस तत्व कपिल जी ने बताए हैं, तो देखते हैं पांच ये हो गया आपका, ऊपर से लेके चलते हैं, एक पुरुष हो गया, एक प्रकृति हो गई, एक महत हो गया, ठीक है, एक अहंकार हो गया और एक मन हो गया। पांच ज्ञानेंद्रियां हो गई, पांच कर्मेंद्रियां हो गई, पांच तन्मात्राएं हो गई और पांच पंच महाभूत हो गए। अब हम लोग इसको देखते हैं, पांच पांच दस, पांच तिहाई पंद्रह, पांच चौक बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस और पच्चीस। क्लियर है? तो ये जो है आपके पच्चीस तत्व ये माने गए हैं। और इसी से कपिल मुनि जो हैं वो कहते हैं इन्हीं पच्चीस तत्वों से हमारे जो क्या होता है, हमारे ब्रह्मांड का जो है वो ब्रह्मांड जो है वो उसका सृजन होता है। क्लियर है इतना?
पुरुष, पुरुष हो गया, प्रकृति हो गई, प्रकृति से महत बना, महत से आपका अहंकार बना, अहंकार से आपका जो है वो आ, मन बना, मन और ज्ञानेंद्रियां हो गई, फिर हमारी कर्मेंद्रियां हो गई, फिर हमारे तन्मात्राएं हो गई, और फिर हमारे क्या हो गए, पंच महाभूत हो गए। ये पच्चीस तत्व ही मिलकर के हमारे ब्रह्मांड का सृजन करते हैं। इतना क्लियर है आप सभी को? और ये सारे क्वेश्चन जो है आपके जरूर आते हैं। आते हैं अब हम अपने इस पे, ठीक है। जैसा कि मैंने पहले ही बोला था कि सांख्य दर्शन में की जो शब्दावलियां हैं, टर्मिनोलॉजी है, उससे बहुत क्वेश्चन आते हैं। तो जब प्रकृति और पुरुष ये दोनों मिलते हैं, कहने का तात्पर्य प्रकृति और पुरुष जब आपस में मिलते हैं तो क्या होता है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति होती है। और इसी ब्रह्मांड की जो मिलने की अवस्था होती है इसी को क्या कहते हैं, सर्ग नाम दिया गया है। आपके बहुत बार आपसे यूजीसी ने पूछा है सर्ग के विषय में, ठीक है। तो ये सर्ग क्या है, जब प्रकृति और पुरुष मिलते हैं और मिलने की जो अवस्था होती है उसको क्या शब्द दिया गया है, सर्ग, ठीक है। और प्रलय, प्रलय क्या है, जब प्रकृति और पुरुष जो है, प्रकृति जो होती है वो सुप्तावस्था में होती है और पुरुष जो है उसे नहीं मिलता है, तो क्या कहा जाता है उसको, प्रलय का नाम दिया जाता है। ये दोनों क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चन हैं और इसमें से एक बार नहीं बहुत बार क्वेश्चन आया है कि सर्ग और प्रलय क्या है। तो सर्ग क्या है, जब प्रकृति और पुरुष आपस में मिलते हैं तो उसको सर्ग नाम दिया गया है। और जब प्रकृति और पुरुष आपस में जो आ, कोई क्रिया नहीं करते हैं, प्रकृति जो होती है वो सुप्तावस्था में होती है, तो उसको क्या नाम दिया गया है, उसको प्रलय का नाम दिया गया है।
आप देखिए, हम लोग बात करते हैं सांख्य दर्शन के विषय में। आपको पहले ही बताया था कि जो सांख्य दर्शन है वो और जो योग दर्शन है, ये दोनों ही क्या करते हैं, एक साथ आते हैं या एक साथ पढ़ाए जाते हैं। तो सांख्य दर्शन में क्या होता है, तत्व चिंतन। तत्व चिंतन के विषय में अभी हम लोगों ने बात की थी। तो ये क्या होता है, तत्व चिंतन के विषय में बात करता है। तत्व कितने आपके जो पच्चीस तत्व हैं उसके विषय में बात करता है। जबकि जो योग दर्शन होता है, योग दर्शन जो हम पढ़ेंगे डिटेल में, पतंजलि महर्षि पतंजलि जी ने दिया था, वो क्या होता है, लक्ष्य प्राप्ति के लिए क्या करता है, साधना के मार्ग को जो है वो साधना के मार्ग को प्रदर्शित करता है। सांख्य दर्शन जो है वो आत्मा को पुरुष और परमात्मा अर्थात ब्रह्म का अंश नहीं मानता है। सबसे आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें बनती हैं या आपसे प्रश्न पूछते हैं, और कई बार आस्तिक में जब आस्तिक है तो ईश्वर को मान रहा है या परमात्मा को मान रहा है, बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। जबकि जो सांख्य है वो कहता है कि ये वे, या वेद को मानता है, वो कहता है कि हमारा परमात्मा, हमारी जो है आत्मा तो है, हम मान रहे हैं, परंतु कोई किसी हम परमात्मा के विषय में या ईश्वर के विषय में हम बात नहीं करते हैं या ऐसे कोई भी चीज नहीं है। हर आत्मा का इनका मानना था कि हर आत्मा का एक स्वतंत्र अस्तित्व होता है। स्वतंत्र अस्तित्व कहने का तात्पर्य हर एक व्यक्ति का एक स्वतंत्र अस्तित्व होता है, जो कि जिसको पुरुष उन्होंने बोला है, और उस जब वो प्रकृति के साथ मिलता है तो वो अपना कार्य करता है, और जब उसका कार्य संपादन हो जाता है तो फिर दूसरी जो है वो आत्मा का स्वरूप मिल जाता है, या दूसरी जो है वो दूसरे शरीर में जो है दूसरे पुरुष का कार्य शुरू हो जाता है। तो कहने का तात्पर्य इन्होंने प्रकृति और पुरुष को माना है, इसके बीच में इन्होंने किसी दूसरे को नहीं माना है। जबकि हमारे भारतीय दर्शन में क्या कहा गया है कि जो हमारा दर्शन है या जो हमारी आत्मा है वो परमात्मा का एक अंश है, जबकि कपिल जी कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि जो है सभी जो आत्मा है वो क्या है, वो स्वतंत्र है। हर आत्मा का एक अपना एक स्वतंत्र अस्तित्व है। तो इसीलिए इसको क्या कहा गया है? द्वैतवादी। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके ये सारे क्वेश्चन, इसके हर एक आपको हर एक पैरा में आपको एक क्वेश्चन जरूर छिपा हुआ मिलेगा, तो इसलिए बस इसको यूं ही नहीं पढ़ना है, इसको हर एक चीज में कि इसका कारण क्या है इसको देखते हुए पढ़ना है कि द्वैतवादी, द्वैतवादी मतलब आत्मा यानी पुरुष और प्रकृति को मानता है, इसलिए ये द्वैतवादी कहा गया है। जबकि जब हम दूसरी दृष्टि से देखें या अगर हम इसको और अन्य तरीके से भी देखें तो ये अनेकात्मवादी या बहुतत्ववादी। ठीक है, अब ये बात करते हैं ये बहुतत्ववादी या अनेकात्मवादी कैसे हुआ। जब ये द्वैतवादी हैं तो तो क्यों? क्योंकि ये जितने भी आत्मा है सबके स्वतंत्र अस्तित्व को भी मानता है। क्लियर है इतना कि हर जित जो भी आत्मा है एक एक जैसे एक जब ये प्रकृति के साथ मिलती है तो एक आत्मा का उसमें उसके साथ मिलन हो जाता है, और उसके बाद जो है वो दूसरी जो आत्मा है उसका अन्य प्रकृति के साथ जो है वो उसका मिलन हो जाता है। इसलिए इसको द्वैतवादी के साथ साथ इसे अनेकात्मवादी भी कहा जाता है। इससे भी बहुत सारे क्वेश्चन कई बार आपको देखने को मिले होंगे, अगर आप पेपर सॉल्व कर रहे होंगे तो देख रहे होंगे, इसमें बहुत सारी चीजें आपको मिल रही होंगी। अब बात करते हैं प्रकृति और पुरुष की। ये प्रकृति और पुरुष, पुरुष पुरुष जो है वो क्या है, आ, इसमें कोई गुण नहीं पाया जाता है, ठीक है। और जो हमारी प्रकृति है उसमें क्या जो है वो गुण पाया जाता है। कौन कौन से? सत, रज और तम। आपसे बहुत बार पूछा होगा क्वेश्चन कि आ, ना ना प्रकृति ना विकृति, मैचिंग में कई बार आपके प्रश्न जब आप अनसॉल्व से सॉल्व करके देखिएगा तो आ, कि बहुत सारे क्वेश्चन आपके आए होंगे इसमें से कि ना वो किसका गुण है, ना तो प्रकृति ना तो विकृति। विकृति जो है जैसे है हमारा हाथ पैर, ये सारी आ, या स्पर्श, ये सारी चीजें जो गुण होता है हमारा, ये सारी चीजें क्या है वो वो हमारे पुरुष में नहीं पाई जाती हैं। तो वो किसका गुण पाया, उसका किसका गुण होगा, वो पुरुष का होगा। जबकि जो हमारी प्रकृति होती है उसमें क्या गुण पाया जाता है, सारे कार्य वही संपादित कर, पुरुष कोई कार्य संपादित नहीं करता है, बल्कि प्रकृति जो होती है वो हमारे सारे कार्य को संपादित करती है। और इसमें कौन कौन से गुण पाए जाते हैं? सत, रज और तम। सबसे बड़ी बात ये त्रिगुणामयी, बहुत बार क्वेश्चन पूछा कि त्रिगुणामयी किसका गुण है, तो त्रिगुणामयी किसका गुण है आपका? पुरुष का गुण है। त्रिगुणातीत, त्रिगुणातीत किसका जो है गुण है, वो आपका गुण है आपके प्रकृति का, मतलब जो और ये त्रिगुणातीत से तात्पर्य सत, रज और तम। सत का तात्पर्य क्या है आपका? सत से तात्पर्य है आपका बुद्धि, रज से तात्पर्य आपका है ऊर्जा, और तम से तात्पर्य है आपका अहंकार। ये तीनों मिलकर के प्रकृति के कार्य को संपादित करते हैं। सत, सत का तात्पर्य जब जो हमारे जो हमारे लिए कार्य सही है और जो कार्य हमारे लिए गलत है उसके विषय में बताता है। रज का तात्पर्य काम क्या होता है, वो ऊर्जा, वो जो है वो क्या करता है कि वो ऊर्जा का कार्य करता है। और तम जो है वो क्या है, वो अंधकार जिसे बोलेंगे, डार्क जो आपका फेस होता है वो चीज है वो। ये तीनों मिलकर के ही कार्य करते हैं। ये जो जब इस इसका जो है वो इसकी तरफ अधिकता होगी तो जो आपका रज है वो इसकी तरफ कार्य करेगा, जब इसकी अधिकता होगी तो रज जो है इसकी तरफ कार्य करेगा। और जब इन दोनों इन तीनों में साम्य रहेगा, इन तीनों में एक बैलेंस रहेगा या संतुलन रहेगा, ठीक है ना। कहने का तात्पर्य जब ये तीनों स्मूथली कार्य कर रहे हैं तो तब तो आपका संतुलन बना है, लेकिन जब इनका संतुलन नहीं बनता है तो क्या होता है, किसी एक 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 ना एक चीज की अधिकता हो जाती है। और जो संतुलन बन रहा है या जो बैलेंस बन रहा है उसी को हम क्या नाम देते हैं, साम्यावस्था। क्लियर है इतना? साम्यावस्था बहुत महत्वपूर्ण आपके प्रश्न इसमें से आते हैं कि साम्यावस्था की साम्यावस्था किस चीज को कहते हैं, या आपसे स्टेटमेंट दे देगा और उसको आपको ये प्रश्न पूछा जाएगा। तो हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, कौन कौन से? त्रिगुणामयी, त्रिगुणामयी किसका गुण है? पुरुष का है।
प्रकृति का क्या है आपका? त्रिगुणातीत है, ठीक है, और आपकी साम्यावस्था है। प्रकृति में जो है वो गुण पाया जाता है, प्रकृति सारे कार्य को संपादित करती है, जबकि पुरुष में कोई भी गुण पाया नहीं जाता है, न प्रकृति न विकृति। अगर आप लोग पेपर सॉल्व कर रहे होंगे तो देख रहे होंगे ये सेम यही वर्ड सेम यही वर्ड जो है वो आपसे ऐसे पूछ लेता है ये किसका गुण है। कि आ, ये जो हमारा आ, हमने पच्चीस तत्वों की बात कर ली, प्रकृति और पुरुष की बात कर ली। अब बात करते हैं कि सांख्य दर्शन जो हमारी आत्मा के विषय में जो हमारा बा, बात किया है या जो हमारे आत्मा के विषय में बताया है वो क्या बताया है। तो सांख्य दर्शन जैसा कि जो पश्चिम के पाश पश्चिम के दर्शन जो है वो हमारे प्राचीन दर्शन में ये आक्षेप लगाते हैं कि जिसका कोई भी स्वरूप नहीं है या जिसका जिसको किसी ने देखा नहीं है उसके विषय में जो है वो एक यूं ही बात हवाई बातें करने लगता है, जो कि आत्मा है उसको लेकर के बात करता है। और उस तो कपिल जी ने जो है या परमात्मा की बात करता है, जबकि ये जो है और जो आपका पश्चिम का दर्शन है वो क्या करता है, वो सिर्फ भौतिक तत्वों की बात करता है। लेकिन जो हमारा सांख्य दर्शन है वो क्या करता है, वो पूर्ण रूप से ना तो आत्मा के विषय में और पूर्ण रूप से ना तो भौतिक तत्वों के विषय में, बल्कि इन दोनों के विषय में, इन दोनों के मध्यम मार्ग को अपनाता है। और जो है वो उस इसी वजह से इसको क्या कहा गया है, मध्यम मार्गीय दर्शन कहा गया है। और यही भी क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो पश्चिम दर्शन जो है आपका, पश्चिम दर्शन जो है वो आपके आत्मा को ना मान करके भौतिक तत्वों की बात करता है, जबकि जो हमारा प्राचीन दर्शन, अन्य प्राचीन दर्शन है वो क्या है, हमारे भौतिक तत्वों को ना मान करके आत्मा के विषय में बात करते हैं। जबकि जो हमारा सांख्य दर्शन है वो क्या कहता है, ये भी है, इसका भी अस्तित्व है, इसका भी अस्तित्व है और इसका भी अस्तित्व है, इसका भी अस्तित्व है और इसका भी, मतलब इसका जो मध्यम वर्ग, मध्यम मार्ग है उसी को ये अपनाता है। और इसीलिए सांख्य दर्शन को क्या कहा गया है? मध्यम मार्गीय दर्शन, मध्यम मार्गीय दर्शन। इतना क्लियर है? अब हम बात करते हैं <clears throat> एक सब आ, जो आपका बहुत महत्वपूर्ण, बहुत बार क्वेश्चन आपका आता है, आपका सत्कार्यवाद। सत्कार्यवाद, सत से तात्पर्य आपका क्या है? कारण, कार्य या प्रभाव भी जिसे बोलते हैं, वाद मतलब सिद्धांत। इन्होंने एक सत्कार्यवाद का सिद्धांत दिया था। सत्कार्यवाद के सिद्धांत से तात्पर्य है कि कपिल जी ने कहा था कि जो हर कार्य में उसका जो कारण होता है वो छिपी अवस्था में होता है, बिना उसके जो है कोई कार्य संपादित नहीं होता है। इसी को इन्होंने सत्कार्यवाद के नाम से जो है वो संबोधित किया था, या इसी को उन्होंने अपना एक नाम दे दिया दे दिया था सत्कार्यवाद। कहने का तात्पर्य बिना कारण के कोई भी कार्य संपादित नहीं हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे हम कह सकते हैं कि हम बालू में पेड़ नहीं उगा सकते हैं, ठीक है ना, या आप कह सकते हैं मिट्टी में मिट्टी में उपजाऊ गुण या कार्य छिपा होता है। कहने का तात्पर्य कि इन्होंने कहा कि जो मिट्टी है उसका गुण क्या है, उसे वो उसका गुण जो है उपजाऊपन है। अगर उसमें उपजाऊपन नहीं रहेगा या उसके गुण या उसकी विशेषता जो है वो उपजाऊ की नहीं रहेगी, तो आप कितनी भी कोशिश कर लीजिए, उसमें आप कितना भी अच्छा बीज डाल लीजिए, उसमें कोई पेड़ नहीं हो सकता है। जबकि और इन्होंने जैसे कि इन्होंने बोला कि जो मिट्टी होती है उसका कार्य क्या होता है, वो पानी को ठंडा, उन्होंने एग्जाम्पल के तौर पे दिया कि जो हमारा पानी है वो मिट्टी उसका पानी को ठंडा रखता है, ये उसका गुण है। मिट्टी के साथ मिल करके वो जो है मिट, मिट्टी पानी मिल करके क्या करते हैं, पानी को ठंडा रखते हैं। वैसे मिट्टी और बीज मिलकर के क्या करते हैं, एक पेड़ को जन्म देते हैं। तो क्या है, अगर यही बीज आप क्या कह दीजिए एक बालू में लगा दीजिए या अन्य कहीं लगा दीजिए, तब तो उसमें पेड़ नहीं होगा। तो क्या है कि इसी को इन्होंने क्या कहा कि हर एक चीज, हर एक कारण का, हर एक कार्य का कोई ना कोई कारण होता है जो उसके साथ संबंधित होता है, और इसी को उन्होंने क्या नाम दिया, सत्कार्यवाद का नाम दिया है। क्लियर है आपका? और ये जो है इन्होंने सत्कार्यवाद के अलावा के साथ जिसमें किसी भी कार्य में उसका कारण जो होता है या किसी भी कारण में उसका कार्य जो होता है वो छिपा हुआ होता है, इसको उन्होंने सत्कार्यवाद दिया। इसका जस्ट अपोजिट इन्होंने असत्कार्यवाद, असत्कार्यवाद के लिए इन्होंने एग्जाम्पल दिया कि जैसे बालू में आपका बीज डाल देंगे तो वो पौधा नहीं होगा, उसी को उन्होंने नाम दिया असत्कार्यवाद। ठीक, सत्कार्यवाद की कार्य में कारण छिपा हुआ है, असत्कार्यवाद कि बिना कारण के कोई कार्य सिद्ध नहीं होता है, हर एक चीज का एक कोई ना कोई विशेषता होती है। तो आज हम लोगों ने क्या पढ़ा, सांख्य दर्शन। सांख्य दर्शन को हम लोगों ने पढ़ा कि इसके प्रणेता जो है वो कौन है, विष्णु भगवान के जो पंचम अवतार, जो हमारे अग्नि के जो है अग्नि के भी अवतार माने गए हैं। तो ये क्या है, ये कपिल मुनि है। इन्होंने जो है सांख्य दर्शन जो दिया है, और सांख्य और योग कह सकते हैं एक पट्टीदार के रूप में आप इसको मान सकते हैं कि दो है और दोनों के जो बहुत सारी चीज़ों में विचारों में समानता है, बस कुछ कुछ चीज़ें जो हैं जब हम आगे पढ़ेंगे तब देखेंगे कि उसमें कुछ चीज़ें जो हैं उसी में थोड़ी बहुत असमानता है, बाकी ये दोनों जो आपके दर्शन हैं ये दोनों एक दूसरे को पूरा करते हैं। तो सांख्य दर्शन की जब हम बात करते हैं तो हम लोगों ने क्या पढ़ा कि हमारे कितने तत्व होते हैं, ठीक है, हमारे जो उन तत्वों में कौन कौन सी हमने शब्दावलियाँ पढ़ी, सत्कार्यवाद पढ़ा, और ये जो पच्चीस तत्व हैं इनके विषय में जाना, और ये प्रकृति और पुरुष के विषय में जाना। तो इतना इतना इन सभी चीज़ों में सबसे ज़्यादा जो आपका क्या है आता है आपकी शब्दावलियाँ, कौन कौन से, जैसे आपसे पूछ लिया कि त्रिगुणातीत किसकी विशेषता है, त्रिगुणातई किसकी विशेषता है, या महत क्या है, या महत की क्या विशेषता है, तो ये सारी चीज़ें आपसे प्रश्न पूछी जाती हैं। और यूजीसी का अभी तक का कोई ऐसा एग्जाम नहीं हुआ है जिसमें सांख्य दर्शन से प्रश्न ना आया हो। इसलिए कोई भी आपका एग्जाम हो, यूजीसी का हो, हायर का हो, या कोई भी एग्जाम हो, उसमें आपसे एक प्रश्न या दो प्रश्न आपके ज़रूर से आते हैं, हर साल आते हैं। तो इस सब इसलिए ये जो आपका टॉपिक है ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक के रूप में आपका कहा जा सकता है। आज के लिए बस इतना ही। कल हम लोग जो है इसके आगे का कि हम लोगों ने दर्शन तो आज समझ लिया कि दर्शन क्या है, पर इसको शिक्षा में क्यों लाया गया है, हमारे विषय में क्यों रखा गया है, आखिर इसकी क्या आवश्यकता, इन्होंने क्या हमारी शिक्षा के प्रति क्या योगदान दिया है, इसके विषय में बात करते हैं और योग दर्शन के विषय में बात करते हैं। तब तक के लिए फिर धन्यवाद, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।